डायनासोर के बारे में जानने के लिए हर किसी में उत्सुकता बनी रहती है। एक समय में दुनिया के सबसे बड़े जीवों में से एक डायनासोर के बारे में संभव है कि आने वाले समय में मानव-जाति को और अधिक जानकारी मिल सके। फिलहाल वैज्ञानिकों को डायनासोर का एक ऐसा अंडा मिला है जिसमें भ्रूण पूरी तरह से विकसित हो चुका था और यह अंडा फोड़कर बाहर निकलने की प्रक्रिया में था। यह ठीक वैसा ही है जैसा मुर्गी के अंडे को फोड़कर चूजे बाहर निकलते हैं। शोधकर्ताओं का कहना है कि यह अंडा हो सकता है कि भूस्खलन के दौरान ज़मीन में दब गया हो और इसी वजह से सुरक्षित बच गया हो। यह अंडा दक्षिणी चीन के गांगझोउ में पहली बार 2000 में देखा गया था, लेकिन 10 साल के लिए इसे स्टोरेज में रख दिया गया था। जब संग्रहालय में निर्माण कार्य शुरू हुआ और पुराने जीवाश्मों की छटाई की जा रही थी, तब शोधकर्ताओं का ध्यान अंडे पर गया। उन्हें अंदेशा था कि उस अंडे के भीतर भ्रूण हो सकता है। शोधकर्ताओं का अनुमान है कि यह भ्रूण कम से कम छियासठ मिलियन साल पुराना हो सकता है। ऐसा माना जा रहा है कि यह एक दंतहीन थेरोपोड डायनासोर या फिर ओविराप्टोरोसोर का भ्रूण हो सकता है। यह भ्रूण बस अंडे से बाहर निकलने की कगार पर ही था। इस भ्रूण को baby yingliang नाम दिया गया है, जो सिर से पूंछ तक 10.6 इंच लंबा है। यह खोज अपने आप में इसलिए और महत्वपूर्ण है क्योंकि इससे शोधकर्ताओं को डायनासोर और आज के पक्षियों के बीच की कड़ी को समझने में काफ़ी मदद मिली है। डायनासोर के भ्रूण का जो जीवाश्म मिला है वह एक घुमावदार स्थिति में है जिसे टकिंग कहा जाता है। यह एक ऐसी स्थिति और व्यवहार है जो पक्षियों में भी पाई जाती है। जिस समय पक्षियों के चूजे अंडे से बाहर निकलने की कोशिश कर रहे होते हैं, वे भी इसी स्थिति में होते हैं। इससे यह पता चलता है कि आधुनिक पक्षियों का जो यह व्यवहार है वह पहले उनके पूर्वज डायनासोर में विकसित हुआ था। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक keep searching for knowledge and try to be a kind person.